Hello and welcome to our channel solo tales. और आज की हमारी मूवी का नाम है Bluebeard. ये एक psychological thriller movie है और इस मूवी की एंडिंग बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस और कंफ्यूजिंग है, इसलिए मूवी के एंड में मैं आपको मूवी की एंडिंग भी अलग से एक्सप्लेन करूंगी। ये मूवी कई बार एक सीन से दूसरे सीन में शिफ्ट हो जाती है। डायरेक्टर ने इस मूवी को बनाते वक्त बीच-बीच में कई सारे ड्रीम सीक्वेंस डाले हैं ताकि ये मूवी ऑडियंस को एक पजल की तरह लगे जिसके जवाब मूवी में ही एक्सप्लेन है, लेकिन फिर भी ऑडियंस कंफ्यूज हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। तो मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक रिवर के अंदर किसी लेडी की डेड बॉडी दिखाई जाती है। किलर ने इस बॉडी के हाथ, पैर और सिर को काटकर रिवर में फेंक दिया था। अब यहाँ से ये सीन शिफ्ट होता है हमारे मेन कैरेक्टर डॉक्टर किम की तरफ। किम एक फिजिशियन था और वो बस से ट्रैवल करते वक्त सो गया था, पर जब किम की आंख खुलती है तो उसे बस में एक बूढ़ा आदमी दिखता है जो काफी देर से उसे ही घूर रहा था। आगे किम अपने हॉस्पिटल में होता है। हॉस्पिटल में किम और उसकी कोवर्कर मी यून एक लेडी पेशेंट के अंदर के बॉडी पार्ट्स का चेकअप कर रहे होती हैं। दरअसल इस चेकअप को कोलोनोस्कोपी बोला जाता है। इसमें एक पाइप और कैमरा के थ्रू पूरे इंटरनल बॉडी पार्ट्स का चेकअप करवाया जाता है। और इस ऑपरेशन के बाद किम रूम में जाकर एक मर्डर mystery बुक पढ़ने लगता है। दरअसल किम को mystery बुक में काफी इंटरेस्ट था। आगे हॉस्पिटल से जाते वक्त किम को सारा दिखती है जो कि एक मीट शॉप में काम करती थी। सारा का मीट शॉप किम के घर के नीचे ही था। सारा किम को बताती है कि उसके पास किम का एक पार्सल आया है, तो इसे सुन किम वो पार्सल लेने उसकी शॉप के अंदर जाता है। और इधर शॉप में सारा का हस्बैंड जून और जून का old father James meat cut करके सारा का हाथ बटा रहे थे। आगे सारा किम के पास आकर उसे उसका पार्सल दे देती है और इस पार्सल को किम की डिवोर्स वाइफ ने उसके लिए भेजा था। इसे लेकर किम वहां से चला जाता है। किम के बाहर निकलते ही सारा अपने फादर इन लॉ जेम्स पर चिल्लाने लगती है क्योंकि वो हमेशा की तरह कच्चा मीट खा रहे थे और ये सब किम देख लेता है। आगे किम घर जाकर उस पार्सल को ओपन करता है तो उसमें एक लेटर था जिसमें लिखा हुआ था कि मुझे अब भी तुम्हारे मेल्स रिसीव होते हैं, आखिर कब तक मुझे ये सब करना पड़ेगा। इस लेटर को पढ़कर किम उस पार्सल को आगे चेक करता है तो उसमें एक शार्प ब्लेड का डब्बा था। किम देखता है कि इस ब्लेड पर सूजिन नाम लिखा हुआ था। सूजिन ही असल में किम की वाइफ है और इनके बीच डिवोर्स हुए काफी समय बीत गया है। अगले दिन किम अपने ऑफिस में था, तभी वहां पर उस हॉस्पिटल का हेड विलियम आता है। विलियम किम के कंसिस्टेंट काम से काफी खुश था, पर किम कहता है कि इस टाउन में पेशेंट की कमी नहीं रहती, इसलिए मैं इधर खाली नहीं रहता हूँ।
तो इसे सुन विलियम बोलता है कि तुम्हें पता है जब मैंने सियोल मतलब कि इस टाउन में हॉस्पिटल खोलने का सोचा था तो मेरी वाइफ इसके बिल्कुल खिलाफ थी। वो बार बार कहती थी कि ये शहर अनसॉल्व साइको किलर का शहर है। दरअसल वो पंद्रह साल पहले हुए सीरियल किलर के केस से डर गई थी जिसका कातिल अभी तक पकड़ा नहीं गया है। ऐसा बताकर विलियम वहां से चला जाता है। वहीं हॉस्पिटल के काउंटर में मी युंग अपनी कोवर्कर फ्रेंड सियुक के साथ थी। यहाँ सियुक मी युंग का नया बैग देखती है। ये बैग काफ़ी महंगा और ब्रांडेड था। तो योंग कहती है कि ये बैग भी दोबारा से मुझे मेरे बॉयफ्रेंड ने गिफ्ट किया है। सियुक बोलती है कि काश मुझे भी ऐसा कोई मिल जाए। तभी इतने में ही वहाँ पर किम आ जाता है और किम वहाँ पर सैरा को देखता है। सैरा इधर अपने फादर इन लॉ जेम्स का चेकअप करवाने लाई थी क्योंकि शायद कच्चा मीट खाने से उन्हें कुछ हो गया था। तो इसके बाद किम मिस्टर जेम्स का चेकअप करता है और चेकअप के दौरान बेहोशी की हालत में जेम्स कुछ बड़बड़ाने लगते हैं और जब किम ध्यान देता है तो पता चलता है कि जेम्स किसी का मर्डर करने का तरीका बता रही थी और कह रही थी कि अगर तुम्हें पकड़े जाने का डर है तो तुम विक्टिम की डेड बॉडी और फिंगरप्रिंट के टुकड़े टुकड़े कर दो और उसे अलग अलग रिवर में फेंक दो, पर विक्टिम का सर मिलने से पुलिस तुम्हें पकड़ सकती है, इसलिए उसे रखने की सबसे बेस्ट जगह है हमारा फ्रिज। इतना कहकर जेम्स होश में आ जाती हैं। आगे किम थोड़ा रिफ्रेश होने के लिए रूम से बाहर निकलता है और इस बीच भी कोई किम पर नजर रखे हुए था। फिर वहां से किम मीट शॉप पहुंचता है और इधर शॉप के बाहर किम एक यंग लड़के शिन को देखता है। तभी जून वहां आकर बताता है कि शिन मेरा बेटा है और ये फॉरेन से आया है। तो इसे सुन किम उसी वक्त वहां से चला जाता है और एक स्टेशन में जाकर अपने 12 साल के छोटे बच्चे पार्क से मिलकर उसके साथ ब्रेकफास्ट करता है। इधर इनकी बातों से हम समझ पाते हैं कि किम ने बहुत समय पहले खुद का एक क्लिनिक खोला था और उस क्लिनिक के ना चल पाने के कारण किम अब पूरी तरह से कर्जे में है और अब उसी कर्जे को चुकाने के लिए किम सियोल के हॉस्पिटल में ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर रहा है। ब्रेकफास्ट के बाद किम पार्क को उसके बोर्डिंग स्कूल में छोड़ देता है। किम और उसकी वाइफ का डिवोर्स हो चुका था, इसलिए कानूनन पार्क अपनी मॉम सूजिन के साथ ही रह सकता था। अब रात को किम अपने घर जाता है, पर किम के दरवाजे के पास पहले से ही जून खड़ा था। जून किम के लिए बीफ लाया था क्योंकि किम ने उसके फादर का चेकअप किया था। अब इतने में ही जून किम के हाथ में बियर की कैंस देख लेता है तो किम उसे एक ड्रिंक के लिए ऑफर करता है, जिसके बाद ये दोनों किम के घर के अंदर जाती हैं। इधर बात करते वक्त जून किम के घर में कई सारी बुक्स नोटिस करता है। तब किम बताता है कि इन बुक्स में ज़्यादातर mystery नॉवेल्स हैं। दरअसल मुझे जवाब ढूंढने में मज़ा आता है। जून कहता है कैसा जवाब? किम बोलता है कि वही जवाब जो राइटर्स mystery बुक्स में क्लाइमेक्स में रिवील करती हैं।
अब किम फ्रिज से एक और बियर निकालता है। तब जून कहता है कि तुम आज सुबह किससे मिलने गए थे? तब किम बोलता है कि मेरा डाइवोर्स हो चुका है और मैं अपने बेटे पार्क से हफ्ते में बस दो बार मिल सकता हूँ, इसलिए मैं वहीं उससे मिलने गया था। तब जून पार्क की फोटो देखते हुए बताता है कि मेरा बेटा शिन भी पंद्रह साल का है। दरअसल सारा मेरी दूसरी वाइफ है और शिन मेरी पहली वाइफ का बेटा है। शिन जब छः साल का था तभी उसकी मॉम घर से भाग गई थी। तो इतना बताने के बाद जून किम का शुक्रिया अदा करते हुए वहां से चला जाता है। अगले दिन टीवी में एक न्यूज़ दिखाई जाती है कि कंस्ट्रक्शन साइट में एक लेडी की बॉडी बगैर हाथ और सिर के बरामद हुई है। ये मर्डर बिल्कुल वैसे ही किया गया था जैसे कि जेम्स ने बताया था। आगे मियून को दिखाया जाता है जो कि एक रूम में किम को सोता हुआ देखती है और उस रूम के अंदर चली जाती है, जिसके बाद ये सीन इधर ही एंड हो जाता है। अगले दिन किम एक आइसक्रीम शॉप में अपनी एक्स वाइफ सूजिन को बुलाकर उससे समझौता करने को कहता है ताकि वह दोनों ही अपने बच्चे पार्क से मिल सके। पर इस दौरान उन्हें एक साथ म्यूंग वहां से गुजरते वक्त देख लेती है और फिर चली जाती है। आगे किम सूजिन के साथ उनके घर जाता है, पर इधर सूजिन किम का घर देखकर उस पर चिल्लाने लगती है क्योंकि किम के घर की हालत काफ़ी बेकार थी और उनका बच्चा पार्क यहाँ नहीं रह सकता था। सूजिन को किम का घर देखकर इतना गुस्सा आता है कि वो उसके घर का मिरर तोड़ देती है, जिसकी आवाज़ सुन किम का मकान मालिक यानी कि जून पूछने आता है। असल में जून ही किम का मकान मालिक है और वो साथ में इधर मीट शॉप भी चलाता है। जून किम से पूछता है कि क्या इधर सब ठीक है, तो किम बताता है कि मेरी वजह से बाथरूम का मिरर टूट गया था, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं। इधर जून किम के घर में एक लेडी शू देखता है, पर फिर भी वो वहां से चला जाता है। इसके कुछ टाइम बाद जून दोबारा से किम के घर नया मिरर लेकर आता है और देखता है कि अब तक वो लेडी जा चुकी थी। अब जून किम के घर मिरर को फिट करता है और जाते वक्त किम को अपनी शॉप में बुलाता है। आगे शॉप में जाकर ये दोनों वहाँ ड्रिंक करती हैं और ड्रिंक के दौरान किम जून को बताता है कि वो किसी तरह अपने बेटे पार्क का ख्याल रखना चाहता है क्योंकि उसकी वाइफ सूजिन छोटी छोटी बातों पर गुस्सा हो जाती है और इसलिए उसे सूजिन पर भरोसा नहीं है कि वो पार्क को अच्छी परवरिश दे पाएगी। अब जून से बात करते करते किम की आंख लग जाती है और जब वो उठता है तो जून वहां से जा चुका था। किम को लगता है कि जून उसे इधर छोड़कर चला गया है, इसलिए वो जून की शॉप के किचन में जाता है और इधर एक काले थैले के अंदर किम को एक सर दिखता है जिसे देख किम शॉक्ड रह जाता है। पर असल में ये सब किम का बस एक सपना था। हॉस्पिटल में जब किम मिस्टर जेम्स की शर्ट बाइंड कर रहा होता है तभी जेम्स एक अजीब स्माइल देते हुए कहता है कि पहली बार में ये थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन अगर तुमने इसकी पहल कर दी तो अब तुम इसे कभी रोक नहीं पाओगे। तो इसे सुन किम को समझ नहीं पाता और फिर जेम्स की डॉटर इन लॉ उसे वहां से ले जाती है।
अब किम भी वहाँ से निकलकर अपने घर में जाकर रेस्ट करता है और सुबह उठकर जब वो अपना फ्रिज खोलता है तो उसे उसमें वही बैग दिखता है जिसमें विक्टिम का हेड था। इसे देख किम फ्रीजर बंद कर देता है और बिल्कुल खामोश होकर वहीं बैठ जाता है, जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। फिर अगले दिन किम रोज की तरह हॉस्पिटल जाकर अपना काम करता है और घर लौटकर फ्रिज खोलता है, पर इस बार फ्रिज में कोई काला प्लास्टिक बैग नहीं था। इसे देखने के बाद किम अपने वॉशरूम जाता है, पर इधर किम को खून के कई सारे दाग दिखते हैं। किम आगे देखता है तो वो बिल्कुल शॉक रह जाता है, क्योंकि इधर किम के बाथरूम में जून और जेम्स यानी कि दोनों बाप बेटे एक लड़की की लाश को काट रहे थे। यहाँ जून पास आकर बोलता है, क्या हुआ डॉक्टर, कल रात आप बस इस बॉडी का हेड ले गए थे। ऐसा कहकर जून उसे वो हेड यानी कि सर दिखाता है, पर हमें पता चलता है कि ये सब फिर से किम का एक सपना था। किम अपने सपने से जागता है और रात को एक फार्मेसी से हॉस्पिटल में रखने के लिए कुछ मेडिसिन्स खरीदता है। इधर रास्ते में जाते वक्त किम की नज़र एक स्कूल स्टूडेंट पर जाती है जिसे उसके कुछ क्लासमेट्स बुली कर रहे थे और बुली होने वाला लड़का और कोई नहीं, जून का बेटा शिन ही था। ये देखकर किम अपनी नज़र मोड़कर वहां से चला जाता है। यहाँ से निकलकर किम हॉस्पिटल पहुंचता है उन दवाइयों को रखने के लिए, लेकिन इधर वो देखता है कि उसकी कोवर्कर मी यून कुछ इलीगल ड्रग्स की चोरी कर रही थी। आगे मी यून बताती है कि मैंने ऐसा पहली बार किया है, प्लीज़ इस बारे में हेड को मत बताना। इधर किम समझ जाता है कि मियून झूठ बोल रही है और मियून के पास जो बैग है वो बैग उसने ड्रग डीलिंग के पैसों से खरीदा है। तो मियून भी पकड़ी जाने पर शर्मिंदा होती है, लेकिन किम मियून को जाने देता है क्योंकि इस वक्त रात काफी ज्यादा हो गई थी। फिर अगले दिन जब सियुक हॉस्पिटल आती है तो किम यहाँ पहले से ही मौजूद था। दरअसल वो कल रात से इस हॉस्पिटल में सोया नहीं था। अब किम रात के समय दोबारा से उसी जगह जाता है जहां पिछली रात कुछ बच्चे शिन को बुली कर रही थी। इस जगह में किम को किसी मशीन के चलने की जोर से आवाज आती है। किम आगे जाकर देखता है तो ये आवाज जून के वेंटिलेटर की थी और इधर जून मीट चॉप कर रहा था, पर मीट के पास में ही काली थैली के अंदर किसी का सर था, जैसा कि किम ने अपने फ्रीजर में देखा था। इसे देख किम वहां से भागता है, पर तभी जून किम को पीछे से आकर रोक लेता है और कहता है कि तुम कहाँ जा रहे हो। तब किम बोलता है कि तुम्हारी दुकान काफी दिनों से बंद क्यों है। तो जून कहता है मेरी वाइफ कुछ दिनों के लिए अपने घर गई हुई है और तब तक के लिए हम इस मीट शॉप को नहीं चला सकती। तो किम जून से ज्यादा बात ना करते हुए वहां से जाने लगता है। तभी जून फिर से पास आकर कहता है क्या तुम्हें याद है जब हम दोनों ने उस दिन ड्रिंक किया था, तब उस दिन क्या हुआ था? तो किम बोलता है क्या हुआ था? जून हड़बड़ाते हुए कहता है कुछ नहीं, अब तुम्हें जाना चाहिए। तो इसके बाद किम जल्दी से अपने रूम के अंदर जाता है और बहुत परेशान होता है, लेकिन तभी दो पुलिस ऑफिसर किम के घर आती हैं और बताती हैं कि काफी दिनों से आपकी एक्स वाइफ सूजिन लापता है, इसलिए हम उसकी तलाश कर रहे हैं।
आगे किम पुलिस वालों के सामने सूजिन की मॉम से बात करता है। दरअसल सूजिन की मॉम ने ही सूजिन के मिसिंग होने की कंप्लेंट लिखवाई थी और कई दिनों से वो किम को कॉल भी कर रही थी, पर किम का फोन चार दिनों से स्विच ऑफ था। पुलिस ऑफिसर कहते हैं कि तुम वो आखिरी आदमी हो जो सूजिन से चार दिन पहले मिली थी और तब से सूजिन गायब है। तो किम बताता है कि सूजिन उससे उनके बेटे पार्क के समर स्केड्यूल के बारे में बात करने आई थी और कुछ नहीं। तो वह दोनों कहते हैं अगर हमें कुछ पता चलेगा तो हम दोबारा से आएंगे। आगे थोड़ी देर बाद किम के घर में मियून आती है और किम पर चिल्लाते हुए कहती है कि पुलिस वाले आज सुबह तुमसे मिलने हॉस्पिटल आए थे, पर तुम उनके आने से पहले जा चुकी थी, क्या तुम मेरे बारे में उन्हें बताना चाहते हो? तो किम कहता है वो लोग बस मेरी एक फैमिली प्रॉब्लम की वजह से आए थे, मेरी वाइफ जिसका मेरे साथ डिवोर्स हो चुका है वो मिसिंग है। म्यून कहती है कि वही जो उस दिन रेस्टोरेंट में थी। किम बोलता है हाँ। म्यून कहती है मैंने उसे तुम्हारे साथ आखिरी बार देखा था। ऐसा कहकर म्यून वहाँ से चली जाती है, पर किम को म्यून की फिक्र थी इसलिए वो विंडो से बाहर देखता है और तभी उसे म्यून के पीछे कोई आदमी जाता हुआ दिखता है। इसे देख किम जल्दी से उस आदमी के पीछे भागते हुए जाता है, पर तभी कोई रास्ते में किम को मारकर बेहोश कर देता है। अगले सीन में किम अपने बेड में था और किम देखता है कि उसके सामने कोई आदमी खड़ा था। वो आदमी कहता है कि तुम मुझे नहीं जानती, लेकिन मैं तुम्हारा काफ़ी टाइम से पीछा कर रहा हूँ। असल में मैं एक रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर हूँ और मेरा नाम इंस्पेक्टर जो है। तुम्हें याद हो तो पंद्रह साल पहले भी इसी तरह कुछ मर्डर्स हुई थी। मुझे उस टाइम पता था कि ये मर्डर्स कोई एक्सीडेंट नहीं है और मुझे पूरी तरह से दो आदमी पर शक था, वही तुम्हारा नेबर जून और उसका चालाक बुढ़ा बाप जेम्स। पर मुझे इन दोनों के मर्डर करने का कोई रीज़न और विक्टिम के साथ इनके रिलेशन का पता नहीं चला। दरअसल उस टाइम साइकोपाथ के बारे में ज़्यादा लोगों को पता नहीं था और ना ही मेरे पास कोई सबूत था ये साबित करने का। पर अब ये मर्डर फिर से शुरू हो गए हैं और अब मैं इसे दोबारा से इन्वेस्टिगेट करूँगा। तब किम बोलता है कि आखिर मैं यहाँ कैसे पहुँचा और मियून का क्या हुआ। तो इंस्पेक्टर जो बताती हैं कि कल मैं तुम्हारा पीछा कर रहा था और तुम मुझे बेहोश मिले, इसके अलावा मुझे कुछ नहीं पता। इंस्पेक्टर जो आगे बोलता है कि तुमने लास्ट बार अपनी वाइफ से बात की थी और तब से वो गायब है, कहीं इसके पीछे तुम्हारा कोई हाथ तो नहीं। तब किम कहता है मेरे घर के पास एक सीरियल किलर रह रहा है और आप मुझ पर ही शक कर रहे हो। इंस्पेक्टर जो बोलता है कि मैं तीस साल से पुलिस में हूँ और मुझे पता है कि हम सभी के अंदर एक शैतान छिपा हुआ है, बस हम उसे कंट्रोल करके रखती हैं, वरना हम में और साइको किलर में कोई फर्क नहीं। तो किम कहता है आपने ठीक कहा, मैं इधर आपको एक सच्चाई बताना चाहता हूँ। ऐसा कहकर किम इंस्पेक्टर को उसके फ्रिज की तरफ इशारा करता है और जैसे ही इंस्पेक्टर जो फ्रिज खोलता है वैसे ही सीन ब्लैंक हो जाता है। अब इधर दिखाया जाता है कि इंस्पेक्टर जो किम से कहता है ये इस बार तो हो गया, पर अगली बार ये लोग पकड़े जाएंगे। ऐसा बोलकर इंस्पेक्टर जो किम को अपना कार्ड देकर चला जाता है।
अगले दिन किम अपने ऑफिस जाता है तो उसे सियुक से पता चलता है कि मियून का कल रात से कॉल नहीं लग रहा है और आज वो ऑफिस नहीं आई है, तो इसका मतलब किलर ने उसे उस रात मार डाला है। ये जानने के बाद किम अपने ऑफिस जाता है, पर तभी किम को उसका बेटा पार्क कॉल करता है और कहता है कि मॉम के मिस हो जाने के बाद मैं ग्रैंड मदर के साथ रहना नहीं चाहता, इसलिए मैं स्कूल के बहाने वहाँ से भाग गया हूँ और मैं उस एरिया में आ रहा हूँ जहाँ के बारे में आपने मुझे पिछली बार बताया था। तो किम कहता है वहाँ मत आना और जल्दी से वहाँ से एक बस लो और बस में चढ़कर मुझे कॉल करो। ऐसा कहकर किम फोन रख देता है, पर काफ़ी समय बाद भी पार्क का कॉल नहीं आता। तो किम पार्क को खुद से कॉल करता है, पर हम देखते हैं कि ये कॉल जून ने उठाया था और किम जून की आवाज़ पहचान जाता है। इसे सुन किम जल्दी से जून की शॉप में जाता है, पर जून का शॉप आज बंद था। लेकिन तभी किम अपने रूम की लाइट ऑन देखता है और जल्दी से ऊपर जाकर अपना चाकू निकालता है और कमरे के अंदर जाता है। अब कुछ समय बाद जब किम कमरे से बाहर निकलता है तो उसके पीछे एक और आदमी भी आता है और इस आदमी की आंख किम ने काट दी थी। किम अपने हाथ में खून लगा देखता है और किम खुद भी हैरान था कि उसने उस आदमी के साथ ऐसा क्यों किया। यही सोचकर किम वहां से भागने लगता है, पर तभी किम का एक गाड़ी एक्सीडेंट कर देती है। आगे किम जब उठता है तो उसके सामने इंस्पेक्टर जो थी। दरअसल किम का जो की गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ था। इधर किम बार बार कहता है कि उसने किसी को मार डाला है, पर किम देखता है कि उसके हाथ में कोई खून का निशान नहीं था। अब इंस्पेक्टर जो किम को शांत कराते हुए एक न्यूज़पेपर दिखाती हैं। न्यूज़पेपर में पुलिस को सूजन यानी कि किम की वाइफ की डेड बॉडी मिली थी और पुलिस को अब किम की तलाश थी। इसे देखकर किम कहता है सूजन को जरूर जून ने मारा है। जून की वाइफ सैरा भी कई दिनों से गायब है, शायद सैरा को भी जून ने मार डाला है और मैंने जून के किचन में एक कटा हुआ सर देखा था, मैं उसे लेने जा रहा हूँ। तो इंस्पेक्टर जो किम को रोकते हुए कहता है हमें इस केस में पुलिस की मदद लेनी चाहिए, हम इस तरह से किसी की दुकान में नहीं जा सकते। तो किम कहता है पुलिस भी शायद जून से मिली हुई है और इसलिए मेरा पीछा कर रही है, हम फाइनली इस केस को पंद्रह साल बाद सॉल्व कर सकती हैं। अब इतने में ही किम देखता है कि इंस्पेक्टर जो का उनके डॉक्यूमेंट में कोई और नाम था। इसे देख किम समझ जाता है कि इंस्पेक्टर जो असली पुलिस इंस्पेक्टर नहीं है और इसलिए किम जो के सर पर फ्लावर वास मारकर बेहोश कर देता है और वहां से सीधा जून की शॉप के पास जाकर उसका मिरर तोड़कर शॉप के अंदर जाता है। इधर शॉप के किचन में किम वो ब्लैक पॉली बैग ऊपर रखा हुआ देखता है, लेकिन तभी वहां पर जून आ जाता है और ये दोनों एक दूसरे से लड़ने लगते हैं। इधर किम लगभग बेहोश हो जाता है, पर तभी वहां पर पुलिस आ जाती है। दरअसल उन्होंने मिरर के टूटने की आवाज़ सुन ली थी।
इधर जून और किम दोनों को अरेस्ट कर लिया जाता है, पर किम जाते वक्त उस काले थैले की तरफ इशारा करता है, पर इस थैले के अंदर किसी एनिमल का सर था, ना कि किसी लेडी का। और ये सीन इधर ही ब्लैंक हो जाता है। अगले दिन जब किम के जान पहचान वाले लोगों से इन्वेस्टिगेशन किया जाता है तो किम के कलीग बताते हैं कि किम उनके साथ बिल्कुल भी टाइम नहीं बिताता था और ज़्यादातर हॉस्पिटल के रूम में लॉक रहता था। कभी-कभी लगता था कि जैसे वो ड्रग्स लेता है। आगे जून इन्वेस्टिगेशन में बताता है कि जिस रात हमने ड्रिंक किया था उसी रात के बाद से मेरी किचन से दो खंजर गायब हो गए थे। वहीं पैरेलल में दिखाया जाता है कि पुलिस को ये खंजर किम के रूम से मिलते हैं। और अब फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि जिस रात जून ने किम को देखा था और उससे बात की थी वो सिर्फ किम की इमेजिनेशन थी। और असल में उस रात जून ने किम से बस इतना पूछा था कि जिस रात हम ड्रिंक कर रहे थे उस दिन क्या तुम मेरे दुकान से कुछ ले गए थे? तब किम कहता है क्या कुछ मिसिंग है? तब जून बोलता है कुछ नहीं। और इसके बाद किम वहां से चला जाता है। वहीं असल में पार्क किडनैप नहीं हुआ था, पार्क को तो बस जून ने लिफ्ट दी थी और लिफ्ट देने से पहले जून ने पार्क की किम से बात भी कराई थी, पर किम ने अचानक से कॉल काट दिया था। आगे जब शिन से पूछा जाता है तब वो बताता है कि अंकल किम थोड़ा अजीब थे, उन्हें मैंने खुद अपने आंखों से शॉप से खंजर चुराते हुए देखा था और एक रात जब मैं कहीं से गुजर रहा था तब मैंने देखा था कि कोई आदमी उन्हें बहुत बेरहमी से पीट रहा था। किम ने एक बहुत बड़ा कर्जा लिया था, इसलिए मुझे लगा कि ये आदमी उनसे लोन वसूलने आया है। एक फ्लैशबैक में शिन रास्ते में किम को इग्नोर करते हुए जा रहा था, पर किम उसे रोक लेता है और कहता है तुम मुझे नज़रअंदाज करके कहाँ जा रहे हो। शिन कहता है कि मेरा एक जगह पार्ट टाइम जॉब है। तब किम आगे बोलता है आखिर तुम पार्ट टाइम जॉब क्यों कर रहे हो, एक स्टूडेंट को पैसों की क्या ज़रूरत। तो ये सुन शिन वहाँ से निकल जाता है। मतलब कि किम का नेचर वैसा बिल्कुल नहीं था जैसा अभी तक दिखाया गया था, उसमें से ज़्यादातर चीज़ें किम के दिमाग की इमेजिनेशन थी। आगे जब किम को ये सब बताया जाता है तो किम कहता है शायद ये लोग मुझे फंसाने के लिए झूठ बोल रहे हैं, आपको इंस्पेक्टर जो से मिलकर बात करनी चाहिए, उन्होंने मुझे किलर के पीछे भागते हुए देखा था और उसी दिन से मियून भी गायब है। तो सामने वाला इंस्पेक्टर कहता है मियून वो तो जिंदा है। अब कैमरा मियून पर आता है जो जिंदा थी। मियून फ्लैशबैक के थ्रू बताती है कि उसने हॉस्पिटल में कई बार मिस्टर किम को ड्रग्स लेते हुए देखा था और वो एक ड्रग से एडिक्टेड थे और एक दिन जब वो सो रहे थे तब वे सपनों में कुछ बड़बड़ा रहे थे। मैंने जब ध्यान से सुना तो वो कह रहे थे कि मैंने उसे मारकर उसका सर फ्रिज में रख दिया है। फिर फ्लैशबैक में वही रात का सीन दिखाया जाता है, पर यहाँ मियून किम के बुलाने पर आई थी क्योंकि किम जानना चाहता था कि आज सुबह पुलिस हॉस्पिटल में क्यों आई थी। इसी बीच किम मियून को बताता है कि उसकी वाइफ काफी दिनों से गुम है। तो मियून कहती है कि मैंने तुम्हारी वाइफ और तुम्हें देखा था। तो ये सुनते ही किम के बात करने का टोन बदल जाता है और मियून ज्यादा रात होने का बहाना करके वहां से निकल जाती है।
पर तभी किम म्यून का पीछा करने लगता है और म्यून भागने लगती है, पर डर के मारे म्यून किम को रास्ते में मारकर बेहोश कर देती है। मतलब उस रात म्यून के पीछे और कोई नहीं बल्कि किम ही पड़ा था और किम को इमेजिनेशन में ऐसा लग रहा था कि जैसे म्यून के पीछे कोई और भाग रहा है। अब सीन प्रेजेंट में आता है और इधर किम ये सारी बातें मानने को इनकार कर देता है। तो इंस्पेक्टर किम को एक लेडी की तस्वीर दिखाता है और बताता है कि इस लेडी का नाम मैरी है, तुमने इनसे दो लाख डॉलर्स लिए थी अपना क्लिनिक खोलने के लिए और ये लेडी पिछले छह महीनों से गायब है। तो किम को कुछ याद नहीं आता। इंस्पेक्टर कहता है इस लेडी के बीच वाली बॉडी हमें रिवर में मिली है और इसका सर हमें तुम्हारे फ्रिज में मिला है। तो किम ये सब जानकर शॉक रह जाता है। आगे इन्वेस्टिगेशन के लिए उस आदमी को बुलाती हैं जिसकी आंखें किम ने निकाल दी थी। दरअसल यही वो आदमी था जो पैसों के लिए किम को उस दिन मार रहा था और इसका नाम हारू था। हारू मैरी का काफी करीबी था। इंस्पेक्टर कहता है क्या तुम्हें पक्का पता है कि ये सर उसी का है? तो हारू बोलता है हाँ, मैरी को आज गायब हुए छह महीने हो गए हैं। दरअसल मैरी को रात में नींद न आने की बीमारी थी और इसलिए वो नींद की दवाई किम के क्लिनिक से लेती थी क्योंकि वो क्लिनिक मैरी के पैसों से ही बना था। लेकिन जब क्लिनिक कर्जे में डूब गया तब मैरी आखिरी बार किम के क्लिनिक गई, पर फिर वो वापस नहीं लौटी। इसलिए मैंने मैरी के गाड़ी के पास जाकर उसका स्पाई कैमरा चेक किया और उसमें मैंने देखा कि किम मैरी की डेड बॉडी को अपने बैग में डालकर ले जा रहा था। मैंने इस बात को सिर्फ किम के अलावा किसी को नहीं बताया और हम दोनों ने पैसे लेकर सेटलमेंट कर लिया और इस तरह मैरी की बॉडी के बारे में किसी को इतने महीनों तक कुछ पता नहीं चला। लेकिन छह महीने बाद मैंने अपने सारे पैसे जुए में गंवा दिए और इसलिए मैं किम से दोबारा मिला, पर अब किम ने वो क्लिनिक बंद कर दिया है। अब कैमरा किम की तरफ आता है जिसे उसके सामने इंस्पेक्टर जो दिखते हैं, लेकिन वही कैमरा में दिखाया जाता है कि किम के सामने मिस्टर जो ने अलग तरह के कपड़े पहने हुए थे। वहीं किम को कुछ अलग ही दिखाई दे रहा था। मिस्टर जो के आने के बाद वो इंस्पेक्टर वहां से चला जाता है, लेकिन इधर रिवील होता है कि जो मिस्टर जो किम को दिख रहे थे वो किम की इमेजिनेशन थी और असल में मिस्टर जो उस इमेजिनेशन वाले मिस्टर जो के ठीक पीछे खड़े थे। अब असल वाले मिस्टर जो किम के सामने बैठते हैं और किम दोनों मिस्टर जो को देख पा रहा था। असल लाइफ वाला मिस्टर जो कहता है कि तुम मेरे पास दोबारा क्यों नहीं आए, तुम्हें रेगुलर थेरेपी की जरूरत थी। तो किम को कुछ समझ नहीं आता। तब हमें रिवील होता है कि असल में मिस्टर जो कोई था ही नहीं और जो किम के सामने है उनका नाम डॉक्टर सुजुकी है, जो एक पुलिस ऑफिसर नहीं बल्कि साइकोलॉजिस्ट है और आखिरी बार वही किम का इलाज कर रही थी। तो अब डॉक्टर सुजुकी किम को एक फोटो दिखाते हैं और बताते हैं कि इतने समय से वही किम के बच्चे पार्क की देखभाल कर रहे हैं, मतलब यहाँ पार्क की कोई ग्रैंड मदर भी नहीं थी।
आगे सुजुकी कहती है कि मुझे बताओ कि सूजिन से मिलने के बाद तुम्हारे साथ क्या हुआ था। तो अब मूवी दोबारा से फ्लैशबैक में जाती है और इधर किम और सूजिन किम के घर गए हुए थी। इधर सूजिन किम को प्यार करने लगती है और ये दोनों आपस में इंटीमेट होती हैं, पर इंटीमेट होने के बीच में ही किम को सूजिन का चेहरा मैरी जैसा दिखने लगता है और इसलिए वो वहाँ से चली जाती है। दरअसल सूजिन का चेहरा किम को बार बार मैरी की याद दिला रहा था और इसी से परेशान होकर सूजिन किम पर गुस्सा करते हुए मिरर तोड़ देती है और इधर भी किम को सूजिन मैरी जैसी दिख रही थी। अब फ्लैशबैक एंड हो जाता है और इधर साइकोलॉजिस्ट ये अनुमान लगाते हैं कि मैरी बार बार उसे कर्ज लौटाने की धमकी देती होगी और इसलिए किम ने उसे मार डाला। पर मर्डर के बाद किम डिप्रेशन में जाने लगा और उसने खुद की वाइफ को भी मैरी समझकर मार दिया। लेकिन अपनी वाइफ को मारने का ब्लेम किम खुद पर नहीं लेना चाहता था और इसलिए वो ड्रग्स लेने लगा, जिस कारण उसे उसकी mystery बुक का फिक्शनल कैरेक्टर मिस्टर जो असली लगने लगा। और मिस्टर जो का नाम मैंने किम की एक बुक में भी पढ़ा था, मतलब कि किम पूरी तरह से पागल है। इसके बाद किम पर कैमरा आता है जो उठकर चिल्लाते हुए कहता है कि मैंने अपनी वाइफ को नहीं मारा है, पर पुलिस वाले किम को इंसुलिन देकर बेहोश कर देती हैं और किम कहता है कि मुझे एक बहुत बड़े ट्रैप में फंसाया गया है। इस ट्रैप में मैं उसी पल फंस चुका था जब मैंने जून की शॉप में वो सर देखा था। अब सीन जून की दुकान पर आता है। इधर जेम्स पूछता है कि आकिशिन कहाँ गया, तो जून बताता है कि वो फिलीपींस एक ट्रिप के लिए गया है। आगे वहाँ पर सैरा आ जाती है। इधर सैरा बिल्कुल ठीक थी। सैरा बताती है कि उस डॉक्टर को जेल हो गई, वो सीसीटीवी से पकड़ा गया। इसका मतलब कोई भी बड़ा क्रिमिनल सीसीटीवी से छूट नहीं सकता, इसलिए मैंने हमारे शॉप में एक छोटा सीसीटीवी इंस्टॉल करवाया है ताकि कोई दोबारा यहाँ से हमारा चाकू ना चुरा सके। सैरा के इतना बोलते ही जून सैरा के हाथ पर एक रिंग नोटिस करता है। दोस्तों ये रिंग इससे पहले हमने सूजिन के हाथ में देखी थी। तब सैरा बताती है कि ये रिंग उसे उसके फादर इन लॉ ने दी है, ये कितनी प्यारी है ना। ऐसा कहकर सैरा वहां से चली जाती है। फिर सीन मियून पर आता है जो अपने फोन में किसी से ड्रग डीलिंग की बात कर रही थी, मतलब मियून सच में ड्रग सप्लाई करती थी। वहीं पैलर में जून जेम्स के पास जाकर कहता है क्या आपने सुना सीसीटीवी से कोई भी मुजरिम पकड़ा जा सकता है, अब हमें थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा। ऐसा कहकर वो दोनों बाप बेटे कैमरा की तरफ देखने लगती हैं और अब आखिरी फ्लैशबैक से सारी सच्चाई रिवील होती है। इधर दिखाया जाता है कि सूजिन जब किम से मिलकर बाहर निकली थी तब वो जिंदा थी और असल में सूजिन का मर्डर जेम्स ने किया था। जेम्स मर्डर करने के बाद वहीं बैठ गया और बाद में जून ने आकर उस मर्डर को पूरी तरह से कवर कर लिया, यहाँ तक कि गाड़ी का स्पाई कैमरा भी हटा दिया जिसमें ये सब आखिरी बार रिकॉर्ड हो रहा था। और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। तो दोस्तों अब समझते हैं कि असल में इस मूवी में क्या हुआ था। तो दरअसल मूवी में मेन किलर जून और उसका बाप था। वह दोनों साइकोपाथ थे और 15 साल पुराने मर्डर्स उन्होंने ही किए थे। साथ ही किम की वाइफ का मर्डर भी उन्होंने ही किया था, इसलिए उनके पास उसकी रिंग थी।
वहीं किम एक डॉक्टर था जिसने मैरी नाम की एक लेडी से पैसे लेकर क्लिनिक खोला था, पर वो क्लिनिक ज़्यादा नहीं चला और इसलिए मैरी किम पर जोर डालने लगी, जिससे तंग आकर किम ने मैरी को मार डाला और उसकी लाश फेंक दी। पर उसी रात जून को मैरी की वो लाश मिली और जून ने मैरी की लाश के टुकड़े टुकड़े करके अपने पास किसी सेफ जगह में रख लिया और आगे जून और उसके फादर ने मिलकर किम की वाइफ को भी मार डाला, क्योंकि वह दोनों दिमागी रूप से बीमार थे। और एंड में जाकर रिवील होता है कि कई सारी बातें किम की बस इमेजिनेशन थी, पर बहुत सारी बातें हकीकत भी थी, जिसे सभी ने गलत बयान देकर किम को झूठा साबित किया था। जैसे म्यून सच में ड्रग डीलिंग करती थी, पर खुद को बचाने के लिए उसने किम पर सारा ड्रग डीलिंग वाला इल्जाम डाल दिया। वहीं जून ने भी उस रात में हुई घटना के बारे में झूठ कहा था और असल में उस रात वही सब हुआ था जो हमें किम के पर्सपेक्टिव से दिखाया गया था। यहाँ तक कि जो सीन्स हमें किम के सपने के रूप में दिखाए गए थे वो सीन्स भी रियल थे, पर क्योंकि किम ड्रग्स लेता था इसलिए उसे रियलिटी भी सपने जैसी लगती थी। उस रात जून के शॉप में सच में मैरी का हेड था और उस हेड को जून ने बड़ी चालाकी से किम के फ्रिज में डाल दिया था और इसी हेड से पुलिस को पता चला था कि ये मैरी का हेड है। और ये भी हो सकता है कि उस रात किम को फंसाने के लिए जून ने खुद से ही पुलिस को बुलाया था और जानबूझकर प्लास्टिक बैग में एनिमल का सर रखा था। तो ये सारी बातें रियलिटी थी जो किम बता रहा था। वहीं मैरी का मर्डर करने के बाद किम कुछ चीज़ें इमेजिनेट करने लगा था, जैसे इंस्पेक्टर जो, जो कि असल में किम का एक बुक से इंस्पायर्ड कैरेक्टर था। वहीं उसकी पर्सनालिटी किम ने उसके साइकोलॉजिस्ट से इंस्पायर होकर रखी थी। मतलब ओवरऑल किम ने बस मैरी का मर्डर किया था और बाकी सब जून और उसके डैड जेम्स का प्लान था। इनके लिए किम को फंसाकर पागल साबित करना इसलिए भी जरूरी हो गया था क्योंकि किम उन दोनों बाप बेटे की असलियत जान गया था और इस प्लान में अपने अपने फायदे के लिए सभी लोग मिले हुए थे, जिन्होंने साबित करवा दिया कि किम ही वो पंद्रह साल पुराना साइको किलर है। तो दोस्तों, आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।